हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको Azalea ka plant dikha rahi hun. Azalea सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाला एक खूबसूरत सा विंटर फ्लावरिंग प्लांट है और ये एक पेरिनियल प्लांट है। हमेशा आपके garden में बना रहेगा, परंतु थोड़ी सी केयर के बाद, क्योंकि जहाँ ज़्यादा सर्दियाँ होती हैं वहाँ ये पौधा बहुत अच्छा ग्रो होता है और गर्मी के इलाके में इस पौधे को बचाना पड़ता है। तो आज मैं इस पौधे को हम लगाते समय किन-किन Baton Ka dhyan rakhen और मिट्टी कैसे तैयार करें और पौधा लेते समय हमें किन Baton Ka dhyan में रखना चाहिए, ये सारी बातें करेंगे। देखिए, मैं ये कुछ पौधे लेके आई हूँ और ये मुझे पौधे काफ़ी अच्छे लगे और स्वस्थ लगे तो लेके आई हूँ। पौधा खरीदते समय इन Baton Ka dhyan में रखना चाहिए कि पौधे में, पौधे का जो वेट है वो लाइट वेट होना चाहिए। देखिए, मैंने ले ली है तीस परसेंट मिट्टी और तीस परसेंट ये सड़ी हुई गोबर की खाद और बीस परसेंट मिला रही हूँ मैं इसमें धान की भूसी। देखिए, ये हल्का करने के लिए, क्योंकि Azalea के plant को जब हम लगाएं उसके लिए बहुत लाइट मिट्टी चाहिए, बहुत हल्की मिट्टी। ये है पत्तियों की खाद, पत्तियां जो डिकम्पोज की थी मैंने घर पर ही इनको आ, कर लेती हूँ मैं। तो ये देखिए, ये है मेरी पत्तियों की खाद और देखिए कितनी ब्लैक हो गई है और बिल्कुल सड़ गई है, ये बहुत अच्छी तैयार हुई है। और इसमें मैं मिला रही हूँ दस परसेंट कोकोपीट। बहुत लाइट मिट्टी तैयार करनी है और मॉइस्चर हमेशा बना के रखना है इस प्लांट में, इसलिए हमें थोड़ा सा कोकोपीट भी मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा मिला रहे हैं। और फिर ये मिला रही हूँ मैं सूखी हुई पत्तियाँ, जो पौधे कटिंग करके निकलते हैं, पत्तियाँ निकलती हैं या पीली हो जाती हैं तो पौधों को कट करते रहते हैं, तो उनको मैं ऐसे ही इकट्ठा कर लेती हूँ। मैंने इनको बिल्कुल सुखा लिया है और बिल्कुल सूख गई हैं ये, देखिए। तो अब इनको बिल्कुल हम थोड़ा सा इसको पत कूट लेंगे और जो कि ये थोड़े चूरा चूरा हो जाए। और इस ढंग से मैं मिट्टी तैयार कर रही हूँ Azalea के लिए। Azalea के पौधों को लेते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जिस पॉलीथीन बैग में वो लगा हुआ है वो हल्का होना चाहिए, लाइट वेट में होना चाहिए, क्योंकि जो नर्सरी वाले होते हैं उसमें एक्स्ट्रा मिट्टी भर देते हैं, भारी कर देते हैं, उसको बड़ा बैग कर देते हैं, जिससे लगे कि ये काफ़ी वेटेड है और अच्छा है। तो ऐसा नहीं है, हल्के वेट वाले को आप लें। और पौधे की, पौधे को लेते समय इन Baton Ka dhyan रखें कि वो थोड़ा सा मजबूत पौधा होना चाहिए और उसकी स्टेम थोड़ी मजबूत हो। तो अगर हम बहुत छोटा सा पौधा ले लेंगे तो उसको बचाना मुश्किल हो जाएगा। देखिए, ये मिला रही हूँ मैं नीम की खली देखिए, क्योंकि मेरे बहुत पौधे हैं तो मैं सबके लिए मिट्टी एक साथ तैयार कर रही हूँ। इसमें मैंने मिला ली है नीम की खली। नीम की खली पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है और इसमें एक तो फंगस नहीं लगता है, पहले ही हम नीम की खली मिला लेंगे और इससे पौधों में भी एक शाइनिंग बनी रहती है और पौधों को में एक टॉनिक का काम ये नीम की खली करती है। तो अच्छे ढंग से सारे मिश्रण को मैं मिला लूँगी। जो मैंने मिट्टी है और पत्तियों की खाद है, सूखी पत्तियाँ हैं, सब अच्छे ढंग से मिल जाएँ। और देखिए मैंने सब इसको उल्टा पुल्टा करके सब मिला लिया है और बहुत अच्छी मिट्टी मेरे पौधों के लिए बन गई है। ये ले लिया है मैंने गमला और इसमें मैंने रख दिया है टूटे हुए गमले का एक टुकड़ा ड्रेनेज में। ड्रेनेज होल भी अच्छा होना चाहिए। और ये रखें, सूखी हुई जो पत्तियाँ बची थी मैं गमले के नीचे डाल रही हूँ, ये भी बाद में खाद बन जाएगी। और अब थोड़ा गमला आधा मैं भर लूँगी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना पौधा जो मैं लेके आई हूँ। देखिए आधा गमला मैंने भर लिया है। मिट्टी देखिए कितनी वेल्डन मिट्टी बनाई है। इसी ढंग से Azalea के लिए आप मिट्टी तैयार करें। देखिए पौधा, इसमें कई ब्रांचें हैं और ये बहुत लाइट वेट में है, फिर भी इसमें थोड़ी सी मिट्टी, ये देखिए नर्सरी वाले थोड़ी बहुत डाल ही देते हैं क्योंकि ये पौधे यहाँ नहीं बाहर से आते हैं। देखिए ये सब मिट्टी हटा देंगे हम। ये थोड़ी टाइट मिट्टी है तो टाइट मिट्टी को हम हटा देंगे क्योंकि इसकी जो जड़ें होती हैं बहुत बारीक सी होती हैं, बहुत बारीक मूसला जड़ें होती हैं और उनको ये फैलने के लिए बहुत हल्की मिट्टी की ज़रूरत होती है। तो मैं बिल्कुल नहीं छेड़ूंगी। जैसे ही मैंने साइड की मिट्टी हटा दी है, अब मैं इसको ऐसे ही रख दूँगी और ऊपर से ये जो मैंने मिट्टी बनाई है उसको हम डाल देंगे और हल्के हाथों से इसको दबा देंगे। Azalea को जब हम लगाएं तो मिट्टी इस ढंग से तैयार करें। उसके बाद ये जब ये हम रखें, आप सर्दियों में अगर आप इसको लगा रहे हैं तो इसे तो दिन भर की धूप में रखें, क्योंकि सर्दियों में धूप हल्की होती है, ज़्यादा तेज़ धूप नहीं होती है। अब गर्मियाँ पड़ रही हैं तो ये इस समय काफ़ी तेज़ धूप है, तो इसको धूप में ना रखें और इसको ऐसी जगह पर रखें जिसमें इसको ब्राइट लाइट तो मिलते रहे, परंतु ऊपर से छन कर धूप मिले और छाया में इसे रखें। और इसे डायरेक्ट धूप में अगर रखेंगे तो ये झुलस जाएगा, बचेगा नहीं आपका प्लांट। तो इसे सेमी शेड में रखें और परंतु लाइट इसे भरकर रोशनी बिल्कुल इसको फुल रोशनी चाहिए।
तो इस ढंग से मैं एक एक करके सारे ही प्लांट को लगा लूँगी। जहाँ तक पानी की बात है तो जैसे आज मैं पौधा लगा रही हूँ तो इसे मैं इतना पानी दूँगी कि ड्रेनेज से बाहर निकल जाए, पूरी मिट्टी पूरी भीग जाए, अच्छे ढंग से पूरा मॉइस्चर इसमें हो जाए। इसके बाद जब ये पूरी मिट्टी सूख जाएगी ऊपर से तो तब ही इसमें मैं पानी डालूँगी। तो देखिए इसमें भी थोड़ी सी मिट्टी उन्होंने लगा रखी है तो इसको हम हटा देंगे। इसको ऐसे ही जैसे लेके आए हुए हैं ऐसे नहीं लगाएंगे, इसको थोड़ा थोड़ा हटा लेंगे। जो वहाँ की इसमें मिट्टी थी जहाँ से पौधा आया है वो रहेंगे। और इसमें देखो पूरी पत्तियाँ ही पत्तियों की खाद है, बड़ी बड़ी पत्तियों से बनी हुई जो खाद है उस पर ये पौधा लगा हुआ है। तो बहुत ही लाइट मिट्टी इसको चाहिए। अगर हम और पौधों के लिए जैसे मिट्टी तैयार करते हैं वैसे नॉर्मल अगर मिट्टी में इसको लगा देंगे तो ये पौधा थोड़े थोड़े दिन बाद मरने लगेगा, धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा ये पौधा। तो इस बात का भी विशेष ध्यान रखना है। अब इसमें जैसे हमने पानी डालेंगे तो इसको फुल पानी देंगे और जब ऊपर की सतह सूख जाएगी तब दोबारा पानी देंगे। मॉइस्चर इसमें बना के रखना है। और समय समय पर आप इसकी हल्की सी गुड़ाई करें और गुड़ाई करने के बाद जब इसमें फिर से इसमें सूखी हुई पत्तियां हैं तो उसको आप डालें या पत्तियों से बनी हुई खाद थोड़ी इसको देते रहें। और फंगीसाइड के रूप में इसमें डालें आप नीम की खली, नीम ऑयल का स्प्रे। और मैंने नीम की खली पहले ही इसमें डाली थी और इस ढंग से इसे मिट्टी तैयार की है हमने। देखिए इस ढंग से इसे लगाएं और समय समय पर आप नीम ऑयल का स्प्रे करें इसमें। पत्तियों से इसको काफ़ी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो पौधों को चाहिए वो पूरा ही पत्तियों की खाद से मिल जाएगा, क्योंकि पत्तियां हर पौधे की पत्तियों से जो खाद बनती है, कई प्रकार के पौधों की पत्तियां इकट्ठा करके उससे जो खाद बनती है उससे पौधों को काफ़ी न्यूट्रिशन मिलता है। तो पत्तियों की खाद पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इस ढंग से Azalea के पौधे को आप लगाएंगे तो ये काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ होगी और आपका पौधा ख़राब नहीं होगा और बचा रहेगा। नहीं तो Azalea के पौधे बहुत जल्दी से ख़राब हो जाते हैं। देखिए अब मैंने सारे पौधे लगा लिए हैं और इसे ऐसी जगह पर रखा है जहां इसको रोशनी तो फुल मिलेगी परंतु लाइट धूप इसके ऊपर नहीं पड़ेगी, साइड से इसको गर्माहट मिलते रहेगी। तो ये देखिए मेरे सारे पौधे तैयार हो गए हैं। इस ढंग से हम Azalea के plant को लगाएंगे तो हमारा plant कभी ख़राब नहीं होगा और सर्दियों में इसमें काफ़ी फ्लावरिंग होगी। मैं आपको दिखाऊंगी, मेरे पास और भी plant हैं जिसमें अच्छी फ्लावरिंग हुई थी और अभी भी एक दो फूल इसमें लगे हैं। तो इस ढंग से Azalea के plant की केयर करें।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं आपको अपने प्लांट दिखा सकूं। Thank you दोस्तों।